हेलो दोस्तों, welcome to Hari technical. दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं ये नाइन वाट का सर्किट है और इसमें मेरा आईसी फॉल्ट है, ठीक है दोस्तों। और इसमें मैं एक पीएफ लगाया हूँ। और दोस्तों जो नए मैकेनिक हैं उन दोस्तों के लिए मैं ये वीडियो लाया हूँ। अगर आपका इसमें से कोई भी Component ख़राब है और आपके पास नहीं है तो दोस्तों इसको कैसे ओके करें, तो दोस्तों चलिए मैं इस वीडियो में ये ट्रिक बताऊंगा। ये सारा Component को बाहर निकाल कर, तो मैं इस, इस Component को सबको निकाल देता हूँ, ठीक है दोस्तों। सिर्फ Transformer और Capacitor रहेगा इस सर्किट के अंदर, तो ये ग्लो करेगा कि नहीं, तो चलिए video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों देखिए ये सर्किट ग्लो कर रहा है, ठीक है दोस्तों। अब चलिए इसका Component निकालते हैं। तो इसका Component पहले निकालेंगे दोस्तों रजिस्टर। तो इस रजिस्टर को पहले, इसका अंदर जो रजिस्टर है इसको हम लोग निकाल लेते हैं। तो दोस्तों देखिए ये मेरा रजिस्टर बाहर आ चुका है, ये एक रजिस्टर बाहर आ चुका है। उसके बाद में ये जो ड्रम कॉइल है इसको निकालेंगे। तो दोस्तों देखिए ये ड्रम कॉइल भी बाहर आ चुका है। अब दोस्तों ये एमओवी है, एमओवी को बाहर निकालेंगे। तो दोस्तों ये एमओवी भी बाहर आ चुका है। उसके बाद जो ये वाला पीएफ है ये इसको निकालेंगे। तो दोस्तों ये भी निकल चुका है। उसके बाद जो नेक्स्ट Component है ये है पीएफ, इसको भी बाहर निकाल देंगे। तो दोस्तों ये निकल चुका है। और ये जो छोटा वाला Capacitor है अब इसको निकालेंगे। तो दोस्तों देखिए ये सारा Component आपके सामने मैं पूरा निकाल दिया हूँ। अब इसके ऊपर जो पीएफ है, पीएफ को हम लोग कनेक्शन करेंगे। तो।
दोस्तों इसका स्लिप PF का कनेक्शन है, तो PF का कनेक्शन कहाँ में करेंगे वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। एक दोस्तों इस जगह करेंगे और दोस्तों एक इधर कीजिएगा तो करंट नहीं मिलेगा, क्योंकि इसका जो लेग है ये ब्रिज रेक्टिफायर से इसका कनेक्शन नहीं है। ये देखिए इस लेग का इसका ब्रिज रेक्टिफायर में कनेक्शन है और एक इधर कनेक्शन करना पड़ेगा, ये इधर जाके आपका ये ब्रिज रेक्टिफायर में इसका कनेक्शन है। तो चलिए मैं पहले PF का कनेक्शन कर लेता हूँ। PF का आप इधर में दे सकते हैं चाहे इधर में दे सकते हैं, तो मैं इधर में PF का कनेक्शन कर दे रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, तो ये देखिए ये PF का कनेक्शन हो चुका है। अब चलिए मैं इसका करंट का कनेक्शन दे रहा हूँ। तो करंट का दोस्तों एक इस जगह में दूंगा, तो इस जगह में एक करंट का कनेक्शन कर दे रहा हूँ। ये देखिए मैंने एक का इधर में कनेक्शन कर दिया हूँ और एक दोस्तों इस PF में कर दूंगा कनेक्शन। तो दोस्तों देखिए इसका कनेक्शन कर दिया हूँ। तो दोस्तों अब चलिए इसको टेस्ट करते हैं कि ये फुल ग्लो कर रहा है कि नहीं। स्लिप दो Component है और एक PF लगाया हूँ, तीन Component है। तो दोस्तों इसमें तीन Component में लगा दिया हूँ, तो क्या मेरा ये सर्किट काम करेगा कि नहीं, चलिए टेस्ट करते हैं। तो मैं इसमें करंट दे रहा हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं आप जिस तरह से ये पहले ग्लो कर रहा था रोशनी से, उस तरह से फिर ये उतनी ही रोशनी दे रहा है। मतलब ये, ये तीन सर्किट से हम लोग एलईडी जला सकते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को इस video को देख के आप यही समझ गए होंगे कि अगर आपका सर्किट में कोई भी प्रॉब्लम हो तो सारा Component निकाल दीजिए, स्लिप Capacitor और Transformer रखिए और एक PF लगा लीजिएगा जिसका वैल्यू है 105 और 400 वोल्ट का है और एक मेगा ओम का रजिस्टर लगा लीजिएगा। और दोस्तों तीन Component से आपका सर्किट जलेगा। लेकिन दोस्तों इसमें इस तरह का सर्किट बनाइएगा तो दोस्तों ये देखिए आईसी ख़राब होगा तभी बनाइएगा। ये देखिए मेरा इसका आईसी ख़राब था तो आईसी को इस तरह का शॉर्ट करना पड़ेगा तब जाके ये ग्लो करेगा। मेरा ये आईसी ख़राब था तो मैं बनाया हूँ इस तरह से। तो दोस्तों इस तरह से सर्किट आप बना सकते हैं। तो दोस्तों ये video आप लोगों को पसंद आए तो video को Like कीजिएगा, चैनल को Subscribe कीजिएगा और दोस्तों bell icon press करना मत भूलिए। Thank You for watch Hari Technical. Thanks.